हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों। दोस्तों, शिक्षा मित्रों से संबंधित आपके लिए खबर आई है आदर्श शिक्षा मित्र वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए जो जितेंद्र साई का संगठन है उनकी तरफ से खबर आई है और दो बड़ी खबरें हैं शिक्षा मित्रों और प्रेरकों से संबंधित। जी हाँ दोस्तों, तो ये वीडियो देखना आप लोगों के लिए बहुत ही जरूरी है। न्यूज़ आप लोगों को बहुत ही काम की न्यूज़ है। आपको बता दें, एक तरफ तो देश होली का त्यौहार मना रहा है, लेकिन दूसरी तरफ तस्वीर है शिक्षा मित्रों और प्रेरकों को लेकर। जी हाँ दोस्तों, आइए आपको पूरी खबर दिखाते हैं। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल U N V T V को Subscribe जरूर कर लीजिए और बेल का आइकन दबा दीजिए, जिससे आप लोगों को हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिलती रहे दोस्तों। और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और शेयर कर दीजिए करिए अपने सभी दोस्तों के साथ। आइए चलते हैं, न्यूज़ देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, आज तो बहुत पर सरकार ने तोड़ा भरोसा। जी हाँ दोस्तों, आदर्श समायोजित शिक्षक शिक्षा मित्र वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से ये बातें कही गई हैं कि सरकार से आज तो बहुत थी पर सरकार ने भरोसा तोड़ दिया है शिक्षा मित्रों का। आज तो बहुत आदर्श समायोजित शिक्षक शिक्षा मित्र वेलफेयर एसोसिएशन के अध्यक्ष देख सकते हैं सुनील, जो इनके एसोसिएशन है, इनके सुनील शर्मा की माने तो सरकार ने उन्हें काफी उम्मीद थी। जो दोस्तों देख सकते हैं जिला अध्यक्ष है, उनकी तरफ से ये बातें निकल के आई हैं कि उम्मीद थी मगर सरकार ने, इसके आपको बता दें अध्यक्ष जितेंद्र साई हैं, लेकिन ये जिला अध्यक्ष हैं, सरकार से उन्हें काफी उम्मीद थी मगर सरकार ने शिक्षा मित्रों को करारा झटका दिया और समायोजन रद्द किया। शिक्षा मित्रों के जबरदस्त आंदोलन के बाद सरकार ने परीक्षा कराकर फिर, फिर से नियुक्ति की बात कही। सरकार ने परीक्षा में पास होने के लिए अंक निर्धारित कर कहा कि पास होने वाले शिक्षा मित्रों को अध्यापक बनाया जाएगा। इस मानक को भी सरकार ने बार-बार बदला, जिसके कारण शिक्षा मित्रों को परीक्षा में असफल होना पड़ा। वैसे सरकार ने पैंतीस सौ से मानदेय बढ़ाकर दस हजार रुपए प्रतिमाह कर दिया है, मगर इससे शिक्षा मित्र संतुष्ट नहीं है। ये बातें इनकी तरफ से साफ कही गई कि जो बार-बार मुख्यमंत्री जी की तरफ से बयान देते रहे हैं कि हमने पैंतीस सौ से बढ़ाकर दस हजार कर दिया, उसका कड़ा विरोध जताया है इन संगठनों ने और बार-बार कहा कि सरकार से आस तो बहुत थी लेकिन सरकार उस पर खरी नहीं उतरी है। तो देख सकते हैं ये शिक्षा मित्रों के लिए खबर आई है, इसमें निकल के शिक्षा मित्र जो थे उसमें इनका साफ कहना है कि जो दस हजार थे उससे संतुष्ट नहीं है शिक्षा मित्र, जो सरकार से आस लगाई थी कि जो स्थायी समाधान करेंगे, अपनी कमेटी रिपोर्ट लागू करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ लग ही नहीं रहा है कि कमेटी रिपोर्ट भी थी, सिर्फ सरकार की जुमलेबाजी इसमें निकल के आई है। संगठनों को धोखा दिया गया और शिक्षा मित्रों के साथ झूठी बयानबाजी होती रही है सरकार की तरफ से। तो देख सकते हैं ये खबर निकल के आई। और देखिए दोस्तों, एक तरफ देश होली का त्यौहार मना रहा है, लेकिन दूसरी तरफ शिक्षा मित्रों को नहीं मिला मानदेय रोष। रंगों के त्यौहार होली पर जब हर कोई लजीज व्यंजनों का स्वाद लेगा, वहीं शिक्षा मित्र और उनके परिवार के लोग उपवास रखने को मजबूर होंगे। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि शिक्षा मित्र, बहुत से शिक्षा मित्रों को बेसिक के अभी सात महीनों से लगभग मानदेय नहीं मिला है। ये खबर हमने आपको पहले ही बताई थी। दरअसल शिक्षा मित्रों को चार महीने से मानदेय नहीं दिया गया है, इससे उनके पास दो जून की रोटी का भी संकट खड़ा हो गया है। फिर त्योहार की सामग्री जुटाना उनके लिए टेढ़ी खीर है।
उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षा मित्र संघ के जिलाध्यक्ष रत्नाकर सिंह और आदर्श शिक्षा मित्र वेलफेयर एसोसिएशन के जिलाध्यक्ष सोम प्रकाश मिश्र ने बताया कि वर्ष 2018 में अप्रैल और मई तो इस साल जनवरी फरवरी का मानदेय नहीं दिया गया है। इससे खफा शिक्षा मित्रों ने इस होली पर उपवास रखने का निर्णय लिया है। देख सकते हैं दोस्तों, वहीं सोम प्रकाश मिश्र का कहना है कि बजट उपलब्ध होने के बाद भी शिक्षा मित्रों को मानदेय नहीं दिया गया है। सरकार की ये देख सकते हैं कि सरकार जो मानदेय मानदेय के लिए बजट भी है, लेकिन तब भी सरकार की तरफ़ से अभी मानदेय जारी नहीं किया गया है। शिक्षा मित्रों का इतनी लेट लतीफ़ी क्यों हो रही है, ये संगठन की तरफ़ से आरोप लगाए गए हैं। इनसे उनके सामने दो वक्त की रोटी का इंतज़ाम करने का भी संकट है। त्यौहार पर भूखों रहने की मजबूरी है शिक्षा मित्रों के सामने। रत्नाकर सिंह का कहना है कि ऐसा पहली दफा नहीं हुआ है, इससे पहले भी बजट उपलब्ध होने के बावजूद शिक्षा मित्रों के त्यौहार फीके किए गए हैं। आपको बता दें, उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा की तरफ़ से शिक्षा मित्रों के लिए दीपावली पे कहा गया था, दिवाली पे कहा गया था कि आपके घर में घी के दिए जलेंगे, लेकिन उनकी ये बयानबाजी झूठी साबित साबित हुई। दोस्तों आपको बता दें, सिर्फ़ जुमला ही था ये कि घी के दिए जलेंगे, ना तो उन्होंने कोई स्थायी समाधान किया और ना ही उनकी कोई करने की उम्मीद है। तो इसलिए देख सकते हैं शिक्षा मित्रों ने अभी सरकार से उम्मीद लगाना भी छोड़ दिया और सभी शिक्षा मित्र अपनी तैयारी कर रहे हैं लोकसभा चुनाव में। जिस पार्टी को भी समर्थन करना है वो अच्छे से जानते हैं शिक्षा मित्र किसे समर्थन करना है, तो वो अपनी तैयारी कर रहे हैं। तो देख सकते हैं ये निकल के आया, त्यौहार फीके किए गए हैं, उन उन्हें जानबूझकर मानदेय नहीं दिया जाता है। आपको बता दें, संगठन की तरफ़ से आरोप लगाए हैं कि शिक्षा मित्रों को जानबूझकर मानदेय नहीं दिया जाता है और उनके त्यौहार फीके किए जाते हैं, इससे परेशानी होती है। इसके खिलाफ आंदोलन होगा। शिक्षा मित्रों के संगठन का साफ कहना है कि इसके खिलाफ आंदोलन होगा कि शिक्षा मित्रों के साथ इतना भेदभाव क्यों हो रहा है। वहीं राजेश शुक्ला का कहना है कि शिक्षा मित्रों के प्रति सरकार का रवैया अच्छा नहीं है, पहले उनसे नौकरी छीनी गई, अब मानदेय नहीं देकर पूरे परिवार को परेशान किया जा रहा है। ये बातें देख सकते हैं, शिक्षा मित्रों की साफ कहना है, उनके दर्द भी झलकने लगता है जब वो बातें करते हैं। तो देख सकते हैं उनको साफ कहना है कि घर में रोजी रोटी का भी संकट है, तो इस त्यौहार पे त्यौहार कैसे मनाया जाए, कैसे सामग्री जुटाई जाए। एक तरफ देश त्यौहार मना रहा है होली का, लेकिन दूसरी तरफ जो शिक्षा मित्र हैं वो अपने रोजी रोटी की संकट को लेकर उपवास करने को मजबूर है होली के त्यौहार में। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मानदेय नहीं देकर पूरे परिवार को परेशान किया जा रहा है सरकार की तरफ से। सरकार को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। आपको बता दें एक बार फिर से सभी शिक्षा मित्रों की तरफ से देख सकते हैं, फोटो भी आपके सामने, ये ऐलान कर दिया गया है कि सरकार को इसका खामियाजा भुगतना ही पड़ेगा। वहीं मीना देवी का कहना है कि परिवार की स्थिति देखकर आँसू आ जाते हैं। देख सकते हैं जो शिक्षा मित्र है मीना देवी, उनकी फोटो भी आपके सामने आ रही है। उनको साफ कहना है कि जो परिवार की उनकी स्थिति है उनको देखकर आँसू आ जाते हैं, क्योंकि सरकार ने जो शिक्षा मित्रों का समायोजन था वो तो रद्द करवा ही दिया और अब मानदेय भी नहीं दे रही हैं।
सरकार। बच्चों की ख्वाहिशें पूरी नहीं हो पा रही हैं। आपको बता दें, सभी के बच्चे बड़े हो गए हैं, लेकिन कोई भी उनकी ख्वाहिशें पूरी नहीं हो पा रही इसीलिए शिक्षा मित्र जो है अपने परिवार की स्थिति देख के बहुत ही दुखी हो जाते हैं। ये खबर सामने निकले, बच्चों की ख्वाहिशें पूरी नहीं हो पा रही, बच्चे दूर को देख कर रह, दूसरों को देख कर रह जाते हैं। ये मीना देवी जी की तरफ़ से बताया गया। आर्थिक तंगी के कारण सबको सहना पड़ सहन करना पड़ रहा है, किसी तरह उधार लेकर लेकर काम चलाना पड़ रहा है। देख सकते हैं ये शिक्षा मित्रों की तरफ़ से सरकार पे आरोप लगाए गए हैं कि जो उनका वेतन मिलता था वो भी बंद कर दिया गया और मानदेय भी नहीं दिया जा रहा है, और जबकि बजट उपलब्ध है शिक्षा मित्रों के लिए, सिर्फ़ शिक्षा मित्रों को ही मानदेय क्यों नहीं दिया जा रहा है और बाकी संविदा कर्मचारियों को मानदेय क्यों नहीं दिया जा रहा है। जो संविदा कर्मचारियों के खिलाफ सरकार का रवैया है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। सर संगठन की तरफ़ से आरोप लगाए गए हैं, उनको साफ करना है, इसके खिलाफ आवाज उठाई जाएगी और लड़ाई लड़ी जाएगी, क्योंकि शिक्षा मित्रों का त्यौहार फीका किया जाता है सरकार की तरफ से, चाहे वो दीपावली हो या होली हो या और कोई त्यौहार हो, जो सरकार की तरफ से मानदेय या वेतन ना देकर जो त्यौहार फीका किया जाता है उसका खामियाजा सरकार को भुगतना ही पड़ेगा। ये शिक्षा मित्रों की तरफ से बातें साफ कर दी गई हैं, आपको बता दें, देख सकते हैं। और देखिए दोस्तों, ये सबसे बड़ी खबर है, प्रेरक बिगाड़ सकते हैं सियासी गणित। जी हां दोस्तों, चुनाव में शिक्षा मित्र और प्रेरक सियासी दिग्गजों के चुनावी गणित को बिगाड़ सकते हैं। शिक्षा मित्रों की ताकत और जो प्रेरकों की ताकत है, अब सरकार को दिखेगी कि ये ताकत कितनी है। तो देख सकते हैं, अब तो न्यूज भी आने लगी है, चुनाव में शिक्षा मित्र और प्रेरक सियासी दिग्गजों के चुनावी गणित को बिगाड़ सकते हैं। शिक्षा मित्रों के अनुसार पिछले कुछ सालों में उनका खासा नुकसान हुआ है। आपको बता दें, समायोजन रद्द हुआ, मानदेय नहीं देते हैं और सिर्फ जुमलेबाजी करते हैं शिक्षा मित्रों के साथ। हम बहुत आवाज उठाई शिक्षा मित्रों की, हमने आपको दिखाया कि उमा देवी जी ने कितना संघर्ष किया। लगभग एक साल तक उमा देवी जी ने लखनऊ के इको गार्डन में धरना प्रदर्शन किया, मुंडन कराया, कितना कुछ किया धरना प्रदर्शन, लेकिन सरकार पे कोई भी असर नहीं हुआ और वो अपने अड़ियल रवैये पे बरकरार रही और ना ही कोई स्थायी समाधान किया। तो देख सकते हैं जिले में करीब ढाई हजार शिक्षा मित्र हैं। आपको बता दें ये जिले की बात हो रही है, यहाँ शिक्षा मित्र गांव-गांव के प्राथमिक स्कूलों पर तैनात है। ये गांव की राजनीति से भी भली भांति परिचित है। आपको बता दें सभी शिक्षा मित्र गांव से ही हैं, ये बातें सभी लोग जानते हैं और आम लोगों से इनका जुड़ाव भी ज्यादा रहता है यहाँ। ऐसे में नाराज शिक्षा मित्र दलों के सियासी गणित को बिगाड़ने में अहम रोल निभा सकते हैं। आपको बता दें शिक्षा मित्र जिसकी तरफ झुकते हैं, ये इतिहास भी रहा है। जहां तक मुझे ज्ञात है कि शिक्षा मित्रों ने जिस पार्टी को समर्थन किया है, या संविदा कर्मचारी हो, चाहे कोई भी हो, प्रेरक हो, अनुदेशक हो, रसोईया हो, आंगनवाड़ी हो, किसी ने भी समर्थन किया है उस पार्टी को, उसकी विजय जरूर हुई है, क्योंकि इनकी संख्या बहुत है और इनके परिवार को जोड़ दिया जाए तो ये संख्या बहुत हो जाती है। तो इसलिए शिक्षा मित्रों को जो चुनावी गणित है बहुत से लोगों का बिगड़ने वाला है, इससे साफ निकल के आई है बात, क्योंकि शिक्षा मित्रों का जो जुड़ाव है वो ज़्यादा से ज़्यादा गांव तक है और सभी लोगों से भली भांति परिचित भी हैं। शिक्षा मित्र गांव के लोगों से सियासी गणित को बिगाड़ने में अहम रोल निभाएंगे शिक्षा मित्र। दोस्तों ये खबर निकल गया है, इनकी नाराजगी पार्टी पर भारी भारी पड़ सकती है। आपको बता दें इनकी नाराजगी जो शिक्षा मित्र नाराजगी है, इनकी जो सरकार पे है नाराजगी भा, भारी पड़ेगी और ये पड़ सकती है दोस्तों।
भाजपा ने तैनाती, बसपा ने मानदेय वृद्धि तो सपा ने किया था स्थायी। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकाल में बेसिक शिक्षा की प्राथमिक नींव को मजबूत करने के लिए शिक्षा मित्रों की तैनाती हुई थी। आपको बता दें, शिक्षा मित्रों की तैनाती इसीलिए हुई थी कि शिक्षा मित्र जो प्राथमिक नींव है उसको मजबूत करें। बसपा सरकार ने इनके शिक्षा मित्रों को न सिर्फ मानदेय बढ़ाया बल्कि इनका समायोजन करने का भी ऐलान किया था। आपको बता दें, इनकी जो शिक्षा मित्रों के लिए बसपा सरकार ने इनकी ट्रेनिंग की अनुमति ली थी, लेकिन जब सरकार बदल गई तो सपा सरकार आई। आगे आगे देखते हैं, शिक्षा मित्रों का नाम ऐलान किया था। प्रदेश में सपा सरकार बनी तो मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने शिक्षा मित्रों का शिक्षक पद पर समायोजन कर दिया, जिससे इन्हें शिक्षकों के समान वेतन मिलने लगा। इसी दौरान कोर्ट में याचिका दायर कर समायोजित शिक्षकों पर विवाद खड़ा हो गया। प्रदेश में भाजपा भाजपा सरकार बनी तो इसी दौरान जुलाई 2017 में कोर्ट ने शिक्षा मित्रों का समायोजन रद्द कर दिया और उन्हें मूल पद शिक्षा मित्र पर भेज दिया। नाराज शिक्षा मित्रों ने ब्लॉक से लेकर जिला, प्रदेश और देश की राजधानी तक जोरदार प्रदर्शन किया। इससे कुछ हासिल नहीं हुआ। इस दौरान कई शिक्षा मित्रों की सदमे में मौत भी हो गई, जिससे उनका परिवार बिखर गया। आपको बता दें, और सरकार की तरफ से कोई भी उन्हें या तो मुआवजा या सरकारी नौकरी या कोई भी संवेदना तक व्यक्त नहीं की गई शिक्षा मित्रों के लिए। और उन्होंने ब्लॉक हो, चाहे जिला हो, चाहे प्रदेश हो, चाहे देश की राजधानी हो, हर जगह अपनी ताकत लगाई शिक्षा मित्रों के संगठन ने, लेकिन कोई भी सफलता शिक्षा मित्रों को नहीं मिली है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें, जो प्रेरक भी निकाल दिए गए, पाँच लाख साढ़े पाँच लाख प्रेरक थे देश भर में, उन्हें एक झटके में लगभग एक साल होने जा रहा है और उनके सामने भी आर्थिक संकट की स्थिति उत्पन्न है, क्योंकि उन्हें चालीस माह से मानदेय नहीं मिला है और वो मानदेय की मांग करते हैं तो सरकार कोई भी जवाब नहीं देती है। तो देख सकते हैं ये बड़ी खबर निकल के आई, प्रेरक बिगाड़ सकते हैं सियासी गणित। जी हाँ दोस्तों, शिक्षा मित्र और प्रेरक ही सियासी गणित बिगाड़ने के लिए काफी हैं। और इसमें देख सकते हैं ये बड़ी खबर है जो सरकार की तरफ से जो रवैया अपनाया गया है शिक्षा मित्रों को स्थायी समाधान ना करके, क्योंकि जैसे ही सरकार आई तुरंत ही जो इन्होंने कहा था कि तीन महीने के अंदर समायोजन करेंगे या स्थायी समाधान करेंगे, वो तो नहीं किया, लेकिन समायोजन जरूर रद्द करवा दिया तीन महीने के अंदर ही। तो देख सकते हैं ये चुनावी गणित जरूर बिगड़ेगा जो सरकार का है, प्रेरक बिगाड़ेंगे और शिक्षा मित्र और सभी संविदा कर्मचारी ने तैयारी कर ली है बिगाड़ने की इनकी सियासी गणित। तो दोस्तों ये सभी बड़ी खबरें थी शिक्षा मित्रों से संबंधित। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक करिए, शेयर करिए अपने सभी दोस्तों के साथ, ज्यादा से ज्यादा सभी दोस्तों तक ये खबर पहुंचाइए अपने, और Subscribe कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल लेटेस्ट अपडेट के लिए। धन्यवाद।